अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे सऊदी के लेटेस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट। ये वीडियो उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट जो लोग अभी सऊदी अरबिया में रहते हैं, क्योंकि सऊदी गवर्नमेंट की तरफ से एक नई अपडेट दी गई जिसके बारे में आप सभी लोगों को जानकारी होना बेहद जरूरी है। मतलब सऊदी अरब में अभी सऊदी गवर्नमेंट की तरफ से फ्लाइट को लेकर एक नई अपडेट है अभी अभी दी गई। इसके साथ हम आपको बता दें कि अगर आप अपना इकामा रिन्यूअल करते हो तो अभी सऊदी गवर्नमेंट की तरफ से कुछ नई और इम्पोर्टेंट जानकारी आप लोगों के लिए दिया गया है। इसके साथ हम आपको बता दें कि सऊदी में हज और उमरा को लेकर भी अभी अभी एक नई अपडेट दी गई। तो सारी अपडेट इस वीडियो में आपको बताएंगे, आप जरूर इस वीडियो को पूरा देखिए ताकि आपको पूरी जानकारी मिले। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम आपको बता दें कि आगे हम आपको फ्लाइट के बारे में और अभी हज और उमरा की परमिट कब से स्टार्ट की जाएगी और कब बंद किया जाएगा उसके बारे में बताएंगे। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दें कि सऊदी के स्वास्थ्य मंत्रालय के प्रवक्ता डॉक्टर मोहम्मद अल अब्द अल अली की तरफ से एक नया आदेश जारी किया गया। मतलब सऊदी अरब में अभी सभी स्वास्थ्य बीमा केंद्र और सभी नागरिक के लिए फ्री बीमा कवरेज प्रदान किया जाएगा। मतलब यहाँ पर यह कहा गया है कि अगर आप रोजगार करते हो, मतलब कार्य करते हो या नहीं करते हो, सभी लाभार्थियों के लिए अभी कवरेज सिस्टम स्टार्ट कर दिया जाएगा। और ये सऊदी के अल अरबिया चैनल के माध्यम से सऊदी के स्वास्थ्य मंत्रालय के प्रवक्ता की तरफ से बताया गया है। दोस्तों अगली अपडेट इकामा को लेकर है और आपको बेसिक जानकारी होना चाहिए इकामा के बारे में। अगर आप सऊदी अरब में रहते हो या सऊदी अरब में नहीं जाते हो, अगर आप नहीं जाते हो तो वहां पर आपका इकामा एक साल के लिए कम से कम बनाया जाता है। इसके अलावा नवीनीकरण भी एक साल के लिए किया जाता है। लेकिन वहां पर अगर आप एक्स्ट्रा कुछ टाइम बढ़ाना चाहते हो, जैसे कि तीन महीने छः महीने इस तरह से, तो वहां पर सऊदी गवर्नमेंट की तरफ से कहा गया है कि आप ये कार्य कर सकते हो। विदेशियों के लिए यहाँ पर शुल्क बताया गया है प्रति माह चार सौ रियाल। मतलब पारिवारिक वीजा पर अगर आप सऊदी अरब में रहते हो तो चार सौ रियाल हर महीने आपको देना होगा। और नए कानून के मुताबिक यहाँ पर कहा गया है कि आपको कम से कम तीन महीने का इकामा रिन्यूअल करना होगा, जिसकी फीस बारह सौ रियाल है। इसके अलावा छः महीने की शुल्क चौबीस सौ रियाल। इस तरह से आप अपना इकामा रिन्यूअल कर सकते हो। इसके अलावा अगर आप सऊदी से हज और उमरा करना चाहते हो, आपका निकास वीजा चालू हुआ या कुछ भी है, तो ऐसे में आपको सऊदी अरब से भी पैकेज लेना होगा। ये भी आपको ध्यान रखना है क्योंकि सऊदी गवर्नमेंट की तरफ से ये अपडेट दिया गया है। अब यहाँ पर इंपॉर्टेंट अपडेट है फ्लाइट और हज उमरा को लेकर जो दिया गया है उसके बारे में बताते हैं। दोस्तों अगली अपडेट सऊदी अरब की एयरलाइंस की तरफ से कहा गया है कि हज के उड़ान के सेवा के लिए चौदह विमान का एक निजी बेड़ा स्टार्ट किया जाएगा। पंद्रह स्टेशन होंगे, दो सौ पैंसठ अंतर्राष्ट्रीय उड़ान होंगी, मतलब फ्लाइट होंगी और छः स्टेशन होंगे। इसके अलावा बत्तीस घरेलू उड़ान भी किए जाएंगे। सौ परसेंट घरेलू अंतर्राष्ट्रीय जो जगह है वहां पर अनुचित और अतिरिक्त उड़ान के अलावा अंतर्राष्ट्रीय क्षेत्र में एक लाख सात हजार से अधिक सेठ और घरेलू में बारह पॉइंट आठ हज़ार सीटें प्रदान किया जाएगा। मतलब यहाँ पर जो जद्दा किंग अब्दुल अजीज अंतर्राष्ट्रीय है और सऊदी का अगला जो एयरपोर्ट है मदीना प्रिंस मोहम्मद बिन अब्दुल अजीज, यहाँ की जो फ्लाइट है उसके बारे में स्पष्ट रूप से हज और उमरा को लेकर अपडेट किया गया है। अब यहाँ पर अपडेट में बताते हैं कि हज उमरा कब से स्टार्ट किया जाएगा। दोस्तों अगली अपडेट सऊदी के हज और उमरा मंत्रालय की तरफ से अपडेट किया गया है कि आज मतलब शुक्रवार से ही अब राज्य के अंदर जो पंजीकरण कार्य है वो स्टार्ट कर दिया गया है। यहाँ पर सबसे ज़रूरी बात यही है कि अगर आप सऊदी अरब में हज उमरा करने के लिए आते हो तो आज से पंजीकरण का कार्य स्टार्ट तो किया ही गया है, लेकिन यह कार्य सिर्फ नौ दिन की अवधि के लिए स्टार्ट हुआ है। मतलब नौ दिन के अंदर ही आप ये सारा कार्य करें।